स्टुदेंट्स मैं आपके लिए और गैनिक केमिसी से रेजुनेंस टॉपिक से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक लेका हूँ अब ये ट्रिक जाने के बाद अब पांच सेकंड में बदा सकते हो कि कौन सा ग्रूप पॉजिटिवर देगा और कौन सा ग्रूप नेगिटिवर देगा इसके बाद हम एक कोशन अनसा सेशन करने वाले हैं आप वीडियो को प्लीज एंट तक देखना तो बच्चो चलो इस ट और एक रड़ जो ग्रीण पैन वो बताएंगा लेस एलक्ट्र नेगिटिव एट म को और जो यह रड़ है वो बता Fr अब दीखोगे कि बैंजीन रिंग एए से डारेक्टलीय अटेच है गर्थ यहां पर जो एटम् एए है वो जहएदा इलेक्ट्रनेगिटिव है as compared to atom B तो जब भी ऐसा case होगा कि जो benzene ring directly जब attach होगा जाद इलेक्ट्रो नेगेटिव element या फिर atom के साथ तो बच्चो वो देगा positive R effect क्या देगा बच्चो तो positive R effect इसके सामने गर आप देखोगे यहाँ पर हमारे पास जो यह atom A है वो directly attached है किस से यहाँ पर benzene से और जो यह हमारे पास A है वो less electronegative है as compared to B तो इस case में अगर हमारे पास benzene ring अगर directly attached न हो more electronegative atom के साथ तो इस case में हमारे पास बढ़े हाँ पर condition लिएते हैं हम कि atom B is less electronegative as compared to atom A अब यहाँ पर अगर ऐसा case होगा तो यह बच्चो negative R effect शो करेगा शो करेगा negative R effect तो इसको ध्यान में रखते होगे हम एक छोटी सी exercise भी हम कर लेते हैं जिससे हमें बहुत ही असानी होगी पता लगाने में हम mintो में नहीं हम secondों में बच्चो पता लगा लेंगे कि कौन सा molecule positive R देगा कौन सा molecule negative R तो आए बच्चो इस exercise के दर हम बढ़ते हैं यहाँ पर हमारे पस 6 molecules हैं अब आप यहाँ पर दिखोगे तो यह हमारे पस बेंजीन के ऊपर ओवे चिसे हम बोलते हैं फिनॉर तो यहाँ पर हमारे लगाते हैं क्या oxygen ज्यादा electronegative है as compared to H तो हाँ बच्चो ज्यादा है तो यहाँ पर हम लिखेंगे A और यहाँ पर आगे हमारे पस B तो यह condition कैसी होई आगे है क्या जादा electronegative जो atom है वो directly attached है हमारे पस benzine से तो यह बच्चो कैसा देगा पॉजिटिव और इफेक्ट अब यहाँ पर देखो carbon हमारे पास क्या हो गया A और oxygen हमारे पास क्या हो गया B तो यह case बच्चो कैसा हो गया second कि ज्यादा electronegative atom है कि वह बैंजीन रिंगни से डाइकलि एटेच नहीं है तो नेगेटिव आर एश्ट यहां पे हमारे पास नयट्रिजन और जौँ यहां पे हमारे पास ओउसरी जाहदा इलेक्टो स्लिगजन है और यहां डाइकलि एटेच नहीं है तो और इफ्ट यहां पर देखो बच्चों, यहां पर O और C, अब इसे हम बोलते हैं, एनिसाल यहां पर हमारे पास जो O है वो जादा इलेक्ट्रो नेगेटिव है as compared to carbon, तो बच्चों, यहां पर हमारे पास जादा इलेक्ट्रो नेगेटिव है as compared to H, तो positive R, और हमें पता है कि electr इलेक्ट्रो नेगटिव होता ही है और इसी लिए ये डाइक्टी अटेच था तो ये भी क्या देगा पॉजिटिव आर तो ये ट्रिक आप अपना के कोई भी एटम कोई नहीं हमारे पर जो ग्रुप आएगा आप उसका इसली फाइंट कर सकते हो कि वह कौन सा एफेक्ट तो हमें कमेंट डाउन के के बताएं